Good evening everybody, I hope you all are really doing well. आज हम लोग Jalal ul din Rumi की एक बहुत ही छोटी और इंटरेस्टिंग सी पोइम जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है अ Stone I Died. बहुत ही छोटी है, चार इसकी लाइनें हैं, तो बस जल्दी जल्दी इसको कवर करते हैं। इसके बाद इसके थीम्स और कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें इसके बारे में देख लेंगे। तो पोइम देखिए, a stone I died and rose again a plant. मैं पहले पत्थर था, मैं मर गया और फिर एक प्लांट में बदल गया। प्लांट बन के जो है मैं ज़िंदा हो गया। A plant I died and rose an animal. फिर मैं एक पौधा था और एज ए पौधा भी मैं मर गया और फिर एक एनिमल में जो है वो ज़िंदा हो गया। I died an animal and was born a man. और फिर एक जानवर की तरह भी मैं मर गया और फिर एक इंसान बनकर पैदा हुआ। Why should I fear, मैं क्यों डरूंगा। Why have I lost by death, और मौत जो है वो मेरे से क्या ले जाएगी, मेरे पास तो खोने के लिए कुछ भी नहीं है, मुझे किस चीज़ का डर है। पोइम हमारे पास इतनी सी है। अब समझिए इसकी पहले समरी, इसका क्रिटिकल एनालिसिस। इन चार लाइंस में जो है हमारे जो Jalal ul din Rumi हैं वो रिफ्लेक्शन दिखाते हैं लाइफ ऑफ साइकिल का, डेथ का, रीबर्थ का। कैसे? अपने सूफी मिस्टिसिज्म के लेंस से, जिस तरह वो दुनिया को देखते हैं, वो क्या कहते हैं कि ये दुनिया जो है, ये पूरी की पूरी दुनिया ये एक लाइफ ऑफ साइकिल है। अगर कोई प्लांट वो मर जाता है, अगर कोई एनिमल है वो मर जाता है, इंसान है मर जाता है, जानवर है मर जाता है, तो सब लोग जो मरते हैं डेफिनेटली एक दफ़ा वो ज़िंदगी हासिल करते हैं और फिर वो मरते हैं और फिर उन उनकी जगह जो न्यू वाले, जिस तरह एक बात है ना कि जब पुराने पत्ते झड़ जाते हैं तो नए वाले पत्ते आ जाते हैं। तो ऐसी ना सूफ़ी बातें होती हैं, यानी उनको ऐसा लगता है कि उनकी जो रूह है, जो ट्रांसफॉर्मेशन है, वो नए वाले प्लांट्स में आ गई है। इसी तरह वो ख़ुद की भी बात कर रहा है कि कहते हैं कि दुनिया में कोई भी चीज़ है, चाहे वो मैटर की है, इन एनिमेटेड है या एनिमेटेड है, कोई भी चीज़ है वो ज़ीरो स्क्रैच से लेकर एंड तक जो है उसकी अ, दो चीज़ें इसमें आ सकती हैं। एक कोई भी चीज़ वो मैटर हो या कोई और चीज़ हो, उसकी जो एंड है वो डेथ है। और ये भी उसका एंड नहीं है। क्यों लोग डरते हैं डेथ से? नहीं डरना चाहिए। एंड पे वो कहते हैं why should I fear, मैं क्यों डरूँ, क्योंकि वो मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं जो मेरे से ले जाएगी। लेने से मुराद ये है कि हम ज़िंदगियों में, अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सफरिंग देखते हैं, ठीक है। एक जो सूफ़ी बंदा होता है, अगर मैं आपको उसके लेंस से समझाऊँ तो एक इंसान जब इस दुनिया में आता है, जब तक उसको अपना मकसद नहीं पता होता, उसका रिलीजन उसके पास नहीं होता, ठीक है। एक रिलीजन जो होता है वो बैकबोन होती है एक ह्यूमन बीइंग के लिए, तो उसको नहीं पता तो वो एज ए स्टोन ही होता है, ठीक है। और जब उस वो स्टोन जो है ना, वो स्टोन जब उस आप उसमें नॉलेज की चीज़ें भरते हैं, कोई भी चीज़ें भरते हैं, तो वो एक प्लांट की तरह जो है वो ग्रो होना शुरू हो जाता है। सही हो गया। और फिर जब वो प्लांट जो है वो प्लांट कौन खाता है? एक एनिमल खाता है ना, तो उसकी जान जो है वो उसमें आ जाती है। तो वो कहता है कि मैं प्लांट था, मुझे एक एनिमल ने खाया और फिर वो उस एनिमल में चला गया, ठीक है। अब मैं एक एनिमल की तरह जी रहा हूँ और एनिमल को कौन खाता है? डेफिनेटली ह्यूमन बींग्स खाते हैं। तो ह्यूमन बीइंग मैं अब बन गया हूँ, ठीक है। तो उस ह्यूमन बीइंग यानी मैं बेशक पत्थर था या पौधा, इंसान था या जानवर, डेफिनेटली हर इस हर एक चीज़ को जिस दुनिया में आई है उसे मौत का मज़ा चखना ही चखना है। और एंड पे कहता है, वो लोगों को भी कहता है कि आपको डरना नहीं चाहिए, और वो रीडर्स को भी कहता है कि मैं किस चीज़ से डरूँ, क्योंकि मैंने तो डेथ को ऑलरेडी फेस कर लिया है, as a stone, as a plant, as a animal, as a human being. तो मैं अब किस चीज़ से डरूँ? मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है कि वो जो लेके जाएगा, क्योंकि मुझे ये बिलीव है कि ये जो डेथ होगी ये इंटरनल डेथ नहीं होगी, यानी वो आफ्टर डेथ की बात कर रहा है, वो खुदा से हम कलाम होने की बात कर रहा है, वो उससे मेल मिलाप की बात कर रहा है, या साइकिल, लाइफ ऑफ साइकिल की बात कर रहा है, ठीक है। वो कह रहा है कि जिस तरह मैं एक स्टोन से प्लांट में आया, यानी मुझे लगा एक स्टोन था वो मैं, मैं एज ए स्टोन मर जाऊँगा, लेकिन नहीं, एज ए स्टोन प्लांट में ट्रांसफॉर्म हुआ, प्लांट जो है वो एक एनिमल में ट्रांसफॉर्म हुआ। तो वो इसी तरह ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहा है। स्पीकर है वो प्रोग्रेशन की बात कर रहे हैं डिफरेंट स्टेजेस के ज़रिए। इन सिंपल वर्ड्स वो कह रहे हैं that every soul will taste death. अब इसका एक मतलब और निकलता है, वो ये निकलता है कि किस तरह एक इंसान जब उसके पास कुछ नहीं होता, रिलीजन नहीं होता, तो एक एज ए स्टोन की तरह होता है। जब आप उसके अंदर रिलीजन भरना स्टार्ट कर देते हैं, नॉलेज की बातें डालते हैं, तो एक प्लांट की तरह ग्रो होना शुरू हो जाता है, ठीक है। फिर जब उसके पास आधा अधूरा इल्म होता है और अभी तक वो अपने खुदा से हम कलाम नहीं हो, हुआ होता, अपने खालिक हकीकी से जो है जिसने उसको बनाया उससे अभी तक उसे जान पहचान उसकी नहीं होती, तो वो एनिमल होता है। लेकिन जैसे ही वो उसको इस्तेमाल करते हैं, वो उससे जाके मिलता है, तो एक ह्यूमन बीइंग बन जाता है, ठीक है। तो वो कहता है कि जब मैं एक ह्यूमन बीइंग बन चुका हूँ, जब मैं उसको पहचान चुका हूँ, मुझे इस ट्रांसफॉर्मेशन की, इस लाइफ ऑफ साइकिल की बात पता चल गई है, मैं इतने लो लेवल से, स्टोन से एक ह्यूमन बीइंग बन गया हूँ, तो मुझे किस चीज़ का डर है? मुझे तो कोई किसी चीज़ का डर नहीं, क्योंकि मेरे पास तो ये सब कुछ था ही नहीं, और अब जब मेरे पास ये सब कुछ है तो मुझे डरने की भी ज़रूरत नहीं है। और ये जितनी भी पोएम, क्यों मैं इसको बार बार मिस्टिकल कह रही हूँ, क्योंकि वो सच में एक स्टोन से प्लांट में बदला नहीं है, बल्कि जो मैंने आपको रिलीजन की एग्जांपल दी, ये एक स्पिरिचुअल चेंज है, एक स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन, एक स्पिरिचुअल जो है प्रोग्रेशन है उस स्पिरिचुअल स्टेजेस के। कि जब आप किसी भी चीज़ में न्यू होते हैं तो आपको बिल्कुल पता नहीं चलता, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपके पास उसका बहुत सा नॉलेज आ जाता है और आपको पता चल जाता है, आपको विज़डम आ जाती है कि क्या सही है और क्या गलत। और इंसान ही है जिसको पता है कि क्या सही और क्या गलत। जब इंसान को पता चल जाता है कि क्या सही है और क्या गलत है और मुझे बनाने वाला कौन है, मेरे पास मज़हब की पावर है, ताकत है, so this is called mysticism. तो इसके थीम देख लेते हैं। सबसे पहला थीम है the cyclic nature of existence, यानी नेचर, एग्जिस्टेंस की नेचर दिखाई गई है। उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन की बात की गई है कि किस तरह बाय स्टेजेस किस तरह ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। उसके बाद एक्सेप्टेंस की, किस तरह एक्सेप्टेंस के अगर वो पत्थर भी है या प्लांट भी है, कुछ भी है, उसने आपको अपने आप को एक्सेप्ट किया और अब वो डेथ से नहीं डरता। मिस्टिसिज्म की बात की गई है और डेथ का थीम जो है वो यहाँ पर आया है।
अब बारी है सिंबल्स की। तो सबसे पहला सिंबल है इसमें स्टोन, उसके बाद है प्लांट, एनिमल और मैन, डेथ एंड फियर। ये सारे सिंबल्स किस तरह यूज़ हुए हैं वो तो मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन फिर जल्दी से इनका ब्रीफ मैं आपको ब्रीफली बता देती हूँ। स्टोन किस तरह हुआ कि ये जो है बिगनिंग ऑफ लाइफ के बारे में बता रहा है, तब जब आप एक बेसिक फॉर्म ऑफ मैटर होते हैं, आपके अंदर कुछ भी नहीं होता, ठीक है। और उसके बाद है प्लांट, किस तरह आप में न्यू जो है ज़िंदगी आना स्टार्ट होती है, किस तरह आप जो है रिलीजन को एक्सेप्ट करना स्टार्ट करते हैं। उसके बाद है एनिमल, जब आपके पास बहुत सारा नॉलेज तो होता है but you don't know how to use it. उसके बाद है मैन, मैन जब आपको शाऊर आ जाता है, कॉन्शियस आप उस लेवल तक पहुंच जाते हैं जहाँ पे आपकी जो स्पिरिट है वो बहुत ही ज़्यादा हील होना स्टार्ट हो जाए, आपको पता चल जाए कि आप में जो मिस्टिकल एलिमेंट है वो आना स्टार्ट हो गया, आप अपने रब से मिलना स्टार्ट हो गए हैं। उसके बाद डेथ का जो है वो दिखाया गया कि डेथ से वो क्यों डरे। सब लोगों को डेथ का डर होता है, लेकिन डेथ का डर क्यों होना चाहिए जब आप लोगों को पता है कि आप लोगों की ये जो ज़िंदगी है ये परमानेंट नहीं है, ठीक है, टेम्परेरी। और उसके बाद फियर है, लोगों को ये मटीरियल मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड छोड़ने का बहुत ज़्यादा फेयर है जो कि नहीं होना चाहिए। तो ये थे सारे इसके सिंबल्स, इसके theme. Stay tuned for more such video, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।